कूट नीति मोर्चों पर हमेशा असरदार रहे विदेश मंत्री एज़े संकर ने एक बार फिर पच्चिमी देशों की बोलती बंद कर दी है। बार रूस से थेल खरीदने के सवाल पर भारतिय विदेश मंत्री ने कहा कि दुनिया को भारत को कोईसने के बजाए धन्वाद कहना चाहिए अगरर रूस से भारत तेल नहीं खरीदता तो दुनिया बड़े संकर में फच्चाती वहीं उन्होंने कनाडा को भी महा छूट बोल पूरी दुनिया में महंगाई बढ़ सकती थी ऐसे में भारत की रणनीती ने तेल और गैस बाजारों को इस्थिर करके महंगाई को रोकने में मदद की है दुनिया को भारत की आलोचना करने के बजाए थैंक्स कहना चाहिए पतादे की पच्चिमी देशों ने उकरेन इुद की बज़े से रूस के तेल निर्यात पर कड़े प्रतवन्द लगा दिये थे लेकिन भारत को रूस ने रियायती दरों पर तेल वेचा आने वाले दिनों के वारे में विदेश मंतरी एस जय संकर ने कहा कि हमने बास्तब में अपनी खरीद नीतियों के जरिये ओल और गैस मार्केट को नरम कर दिया है इसकी बज़े से महंगाई पर काबू पाया जा सकेगा ये सब ही देश जानते हैं कि भारत बड़ा तेल आया तक देश है अगर भारत रूस से तेल नहीं खरीता तो भारी मांग के कारण तेल और गैस बाजार में हाय तौबा मज जाती इससे तेल के दाम चरम पर पहुँच जाते अब मैं दुनिया के अन्देशों के धनवाद का इंतियार कर रहा हूं कि हमने दुनिया को बड़े संकट से बचा लिया है भारत के इस कदम से आने वाले दिनों में अंतर राष्टी बाजार में अन्देशों की इस्थिती सुरक्षित रहेगी ब्रदेश मंत्रिये से संकर ने खालिस्तानी आतंकी हरदीब सिंग निजर की हत्या को ले कर भारत पर लगाय आरोपों पर कनाडा को आईना दिखाया है उन्होंने एक बार फिर सबूतों की मांग की लंदर में एक कारिकरम के दोरान उन्होंने कहा कि भारत सरकार निजर की हत्या की जांच की जरूरत से इनकार नहीं कर रही है भारत हर जांच में सयोग को तयार है लेकिन कनाड़ा को अपने उन आरोपों के समर्थन में सबूत पे बतादें कि 18 जून को खालिस्तान यातंकी हरदीव सिंग निज्जर की हत्या हुई थी कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन टूडो ने भारत पर निज्जर की हत्या करने का आरोप लगाया था उसके बाद से ही भारत और कनाडा के रिष्टे बहुत तनाव भरे दोर से हुआ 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 है